तो हेलो गाइज वैलकम बैक टो अनदर वीडियो तो गाइज कुछ दिनों से बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई हमारे फ्री फार गेम में स्पेसल एडरोप नहीं आ रहा है तो गाइज अगर आपके भी फ्री फार गेम में स्पेसल एडरोप नहीं आ रहा है मतलब से अपने Free Fire Game में Special Airdrop ला सकते हो तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं ओके गाइस तो चलिए अभी मैं आपको बताता हूं कि आपके Free Fire Game में Special Airdrop क्यों नहीं आ रहा है तो गाइस यह जो Special Airdrop ना आने की प्रोब्लम है यह सिरफ कुछ लोगों के साथ ही हो रही है अभी मैं आपको वो बता देता हूं तो गाइस अब आपको सबसे पहले Setting वाले Option पर क्लिक करना है उसके बाद आपको यहाँ पर एक Option दिखीगा Customer Service का तो आपको इस पर क्लिक करना है तो गाइस उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह कंटरफेस आ जाएगा तो अब आपको यहाँ पर एक Option दिख रहा होगा Submit Request का तो इसके नीचे यहाँ पर एक Box बना हुआ तो आपको इस Box पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी Country सेलेक्ट कर लेनी है तो जैसे मैं आपके इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ और Options आ जाएंगे तो यहाँ पर जो Next Option है वो है Your Email Address तो guys यहाँ पर आपको अपनी कोई भी एक Email ID लिग देनी है उसके बाद यहाँ पर जो Next Option है वो है Free Fire Player ID तो guys यहाँ पर आपको अपनी Free Fire की UID को लिग देना है उसके बाद यहाँ पर Next Option है In Game Name तो यहाँ पर आपके Free Fire Game में जो भी आपका Name है वो name आपको यहाँ पे लिख देना है उसके बाद यहाँ पे next option है type of request तो guys आपको यहाँ पे second वाले option को select कर लेना है उसके बाद यहाँ पे जो next option है वो है select the type of problem मतलब कि आपको problem क्या हुरी है तो हमें technical problem हो रहा है तो आपको यहाँ पे technical issue select कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको इस box पर टिक कर देना है तो guys उसके बाद यहाँ पर जो last option है वो है description का तो आपको यहाँ पर description में क्या लिखना है चलिए अभी मैं आपको बता देता हूँ तो guys आप यहाँ पर देख सकते हो अभी जो मैंने description box में लिखा है आपको same to same ऐसे ही अपने description box में लिख देना है तो आप सबसे पहले इसका screenshot ले लो उसके बाद जब आप request submit करना तो आप वहाँ पर same to same ऐसे लिख देना उसके बाद आपको यहाँ पर privacy policy को accept करना है उसके बाद आपको यहाँ पर submit पर click कर देना है उसके बाद आपके free fire game में space elevator आने लग जाएगा